आज मैं आपको डाई बता रहे हैं उसके लिए सबसे पहले देखिए यह मैंने एक नोई की कड़ाई ली है और गैस को मैं ओन कर दूंगी और इसमें मैं डालूंगी एक कप पानी तो आज हम सबसे पहले एक बहुत अच्छा सा सिरम बनाएंगे जो बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है तो आज पल जैसे गर्मियों का मोसा में तो पसीने की वज़े से बाल बहुत ज़्यादा टूटते जड़ते हैं तो उसके लिए सबसे पहले देखिए मैं क्या लूंगी इसमें मैं लूंगी देखिए यह है भ्रहंगराज बहुत ही ज प्रोर से आराम से मिल जाएगा तो इसमें हम लेंगे सबसे पहले साबुत वाला ब्रहंगराज की जो पतिया होती वो लेंगे और यह हम अंदाजे से कोई बात नी थोड़ा ज्यादा भी हो जाएगा तो कोई बात नी यह लगबग हम लेंगे तीन चमच के करिए यह देखि तो इसमें लगबग में देखिए यह इतनी सारी ले लूँगे क्योंकि अगर हम इसे अच्छे से करके अ करे लेंगे तो यह दूआँ हिरो जी तर तो यह पक्लाइन लिया है तो यह मैं नेने एक कप पानी लिया है तो एक कफ थोड़ा ज्यादा यह वाला कफ है इसलिए तो इसको हम गयास को कर देंगे बिल्कुल कम और इसको कम can जो हम निकल जाएगा तो इसको हम धखकर हम इसे कम से कम 2-3 मिन तक पका एंगी इतने में हमारी जो पतिया है वह सोफ्ट हो जाएगी और यह बहुत अच्छा हो जाएगा तो चलिए भी 2-3 मिन तक इसे पका देते हैं हमने सिरم पकाया था वो पकर तैयार हो चुका है अभी मैं इसको कोल देती हूँ तो मैंने इसको कम ग्रैस में पकाया था तो आप देख सकते हैं इसका कलर कितना बलैक हो गया है तो अभी हम इसको ठंड sides हूने Minister एक के बाद इसके हम डाइगी डाइज बनाने के लिए हमें चाहिए मिखूतLA हो च्छान ले तो चलिए पहले पहलें अच्छे च्छों करना इसको इस तरह लोगा यह कोती है अच्छा से हाथ ऑना आप अपने सार्पी क्साल करें yeah यह बहुत अच्छी होती हैं और यह पानी बहुत जाद अबज़ोब करती हैं तो इस तरीके से इसको चानने से पहले आपको अपने हाथों से इसका जितना अर्ख है ना वह इस तरीके सापन निकाल लीजेगा देखे इस तरीके से उसके बाद आपको न छानने के विजुटने पड़े की क्योंकि ये साबुत हर्ब थी तो ये पूरी की पूरी एक जगाई कट्टी हो जाती पकने के बाद इस तरीके से पूरा ये जितना भी इसमें हर्ब थी न वो सब देखे निकल गई है इस तरीके से तो चलिए अब हम इसको दूसरे बरतन में ट्रांसफर कर लेंगे क्योंकि मैं लोही की कड़ाई में ही कड़ाई को कड़ाई होती है वो ज्यादा अच्छा लागता है बनाना तो इस तरीके से तो पहले तो मैं आपको सिरम का रिसरल दिखा देती हूं कितना ब्लैक बना है यह ऐसा नहीं है कि ब्लैक ही बना है इसका कलर बालो में बिल्कुल नहीं आएगा वैसे तो आप देख सकते हैं मैंने इसे च्छाना है तो मेरी जो फिंगर थी वो देखिए यहां से कलर आरा इसमें यह देखिए इस तरीके से कलर आरा इसमें लेकिन अभी हम इसको जब डाई में बनाएंगे न तो इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा तो इसके लिए मैं कौन सी हिना का इस्तेमाल कर रही हूं आज मैं आपको अपनी हिना बताऊंगी जिसका कलर बालों में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है उलेकिन आपको लिखा देगी हूं यह जिए राजिस्थानी महंदि यह तो देती ने पर अच्छा कलराच्छी का इससक बunnit मैं नहीं अपने बालों के अच्छा डाल अ क्या लेनी चेहर यदि दोसली हम डालेंगे देगे जिसमे मजीत का पाउमडर यह भी बहुत अच्छा होता होता ? क्यों से मह sobie आपको डालेंगेัऊएं और इसमें हमद्धर दालेंगे अपना सिरम जो बहुत ही अच्छा और बहुत ही असरदार है इस सिरम को बना कर आप अपने फ्रीज में भी स्टोर कर सकते हैं जब भी आपको हिना लगानी है तो इस तरीके से इस सिरम में आप अपनी हिना को का जो पेस्ट है वो बना सकते हैं और जो आज मैंने आपको मंजीत के बारे में बताया है मं बालों की जड़ों को मजबूर बनाती है तो मंजीत बहुत ही ज्यादा अच्छी होती है बालों के लिए देखे इस तरीके से हम इसका अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे देखे हमारा जो पेस्ट था वो तयार हो चुका है और इसमें आपको इसको रखने की भी जुरत नहीं क उसके बाद आप खुद देखेंगे इसका कलर बालों में बहुत ही ज्यादा अच्छा और बहुत ही ब्लैक कलर आएगा तो यह फर्स्ट अप्लिकेशन में आपके बालों में ब्लैक कलर देखी इस तरे रैड कलर बिल्कुल भी नहीं आएगा क्योंकि जो मैंने आप सिरम प रखें बिल्कुल यानि की साफ बालों में जितने साफ बालों की कलर उतना ही अच्छा आएगा तो आप इसे बनाईएगा इस्तिमाल कीजिएगा जिस तरीकी से मैंने बताया उसके बाद आपके बालों में कैसा रिजल्ट आया वो मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा और व